हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करने जा रहे हैं English की worksheet नंबर 5 और class 10. आज की जो worksheet की डेट है वो क्या है, 17 July 2021. ओके, सो आज की worksheet बहुत इजी है, चलिए इसे देखते हैं और समझते हैं इसमें क्या दिया गया है। आज की worksheet में आपको फिर से बिल्लू और पिंकी दिए गए हैं। चलिए क्या कन्वर्सेशन कर रहे हैं, क्या बातें कर रहे हैं, इसे देखते हैं। सबसे पहले पिंकी बोलती है, hi Billu, do you know what determiners are. तो यहाँ पर पिंकी क्या बोलती है कि बिल्लू क्या तुम्हें पता है determiners क्या होते हैं। देन बिल्लू कहता है आई नो आर्टिकल्स, मुझे आर्टिकल्स पता है कि क्या होते हैं। Pinky, but I need to know more about determiners. So ये क्या कहता है कि मुझे determiners के बारे में जानने की अभी थोड़ी ज़रूरत है, लेकिन मैं आर्टिकल्स जानता हूँ, determiners नहीं जानता हूँ अच्छे से। देन नेक्स्ट है, okay determiners are those word that are prefixed before nouns to determine their meaning. So यहाँ पे पिंकी क्या बोलती है कि अच्छा जो determiners होते हैं वो वो वर्ड होते हैं, those words that are prefixed before nouns to determine their meaning. ये नाउन से पहले इस्तेमाल होते हैं, prefixed, okay, to determine their meaning, उनके मीनिंग को डिटरमाइन करने के लिए। ओके, देन इसके बाद पिंकी बोलती है कि today we will learn about some और एंड एनी। तो ये बोलती है आज हम सम और एनी दो डिटर्मिनर हैं जिनके बारे में पढ़ेंगे। द जनरल रूल इज, अब जनरल रूल क्या है इसका, any is used for questions and negatives while some is used for positive, both may be used with countable and uncountable nouns. Further let's look at the table given below. So Pinky कहती है कि सम वहाँ पर यूज़ होता है जहाँ पर पॉजिटिव सेंटेंस होता है और एनी वहाँ यूज़ होता है जहाँ पे नेगेटिव सेंटेंस होता है या क्वेश्चन होता है। तो आपको याद रखना है कि जहाँ पर भी कोई क्वेश्चन पूछा जा रहा है और नेगेटिव सेंटेंस है, जहाँ पे नो, नेवर, नॉट यूज़ हो रहा है, वहाँ पर एनी यूज़ होगा, और जहाँ पर भी पॉजिटिव सेंटेंस है वहाँ सम यूज़ होगा। ओके, काउंटेबल और अनकाउंटेबल अनकाउंटेबल भी नाउन्स हो सकते हैं। अब आपको टेबल्स दिए गए हैं। फर्स्ट अगर आप देखें तो डिटर्मिनर सम और एनी कहाँ यूज होंगे, कहाँ यूज होंगे इन्हें हम देखेंगे। सबसे पहले आपको दे रखा है सम। तो सम यूज होता है जहाँ पे काउंटेबल और अनकाउंटेबल हो। अब आप बोलेंगे काउंटेबल अनकाउंटेबल कैसे, आप देख सकते हैं कि countable nouns some people in my school like jazz. तो यहाँ पे अगर आप देखें तो काउंटेबल नाउन है। काउंटेबल नाउन कैसे है, यहाँ पे बोला गया कुछ लोग, ठीक है, कुछ, कुछ लोगों को आप गिन सकते हैं, ठीक है, चार पांच। तो यहाँ पे क्या है कि some people in my school like jazz.
तो ये काउंटेबल है। अनकाउंटेबल नाउन यहाँ पे क्या होगा, there was some snow here last winter. So some snow मतलब बर्फ को तो आप यहाँ पे कैसे काउंट नहीं कर सकते, तो ये अनकाउंटेबल हो गया। सो इससे पहले भी क्या यूज होगा, सम। अब ये दोनों ही सेंटेंस देखेंगे कि पॉजिटिव भी है ना। ओके, देन इसके बाद सेकंड अगर हम देखें कहाँ यूज होता है, पॉजिटिव सेंटेंसेस। पॉजिटिव सेंटेंसेस मतलब आप देख सकते हैं सिंपल सेंटेंस है और पॉजिटिव है, जहाँ पे नो नेवर यूज नहीं हुआ है। फर्स्ट सेंटेंस है I have some friends. Okay, second है we bought some coffee. Okay, so दोनों जगह क्या है, सम यूज हो रहा है। देन इसके बाद अगर हम थर्ड देखें तो क्या है, offering where yes is expected as an answer. ऐसी जगह पे भी सम लगाते हैं जहाँ पे हमें आंसर यस में मिलने वाला होता है। ठीक है, मतलब जहाँ हम उम्मीद कर सकते हैं कि हमारा आंसर क्या होगा, यस ही मिलेगा सामने से। ठीक है, जैसे पहला है would you like some tea, क्या तुम थोड़ा टी लेना पसंद करोगे। दूसरा है could you give me some food, क्या तुम मुझे थोड़ा सा खाना दे सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों ही क्या है, यहाँ पर आप क्वेश्चन ही है, बट क्वेश्चन में आपको उम्मीद है कि आंसर क्या मिलेगा, यस, पॉजिटिव होगा। ठीक है, देन लास्ट है जहाँ पर यूज होता है सम, वो है रिक्वेस्ट। रिक्वेस्ट जहाँ पर भी आप किसी से कोई रिक्वेस्ट कर रहे हैं वहाँ पे भी सम यूज होता है। लाइक आपको एक एग्जांपल दिया गया है कि can I borrow some money, can I borrow some money, क्या मैं थोड़े पैसे ले सकता हूँ। ओके, सो यहाँ पे आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं किसी से, क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। ठीक है, किसी से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, अब सामने वाला हाँ कहेगा तभी आप उस चीज़ को कर पाएंगे, लेकिन आप सामने से क्या कर रहे हैं, अपनी तरफ से रिक्वेस्ट कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पे आपने पढ़ा चार पॉइंट्स जहाँ पे सम यूज होगा। देन इसके बाद एनी कहाँ यूज होता है, इसके लिए सिर्फ दो चीज़ें याद रखनी, एक नेगेटिव और दूसरा क्वेश्चंस। जैसे कि सबसे पहला है नेगेटिव सेंटेंसेस। नेगेटिव सेंटेंसेस जहाँ no, never, no, never, not ये वर्ड यूज होंगे सेंटेंस में, याद रखेंगे। जैसे है I don't have any friends. So यहाँ पर एनी क्यों यूज हुआ, क्योंकि यहाँ डोंट था, डू नॉट. ओके, तो नॉट यूज हो गया ना, इसीलिए नेगेटिव सेंटेंस हो गया। सेकेंड है there is not any bread left, यहाँ पर भी एनी यूज हुआ क्योंकि यहाँ पे इज नॉट है। ओके, नॉट, जहाँ नॉट होगा वहां पर नेगेटिव हो गया, नेगेटिव हो गया तो एनी यूज होगा। देन इसके बाद क्वेश्चंस, क्वेश्चंस देखेंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन है do you have any money, क्या तुम्हारे पास, do you have any money, क्या तुम्हारे पास कोई पैसे हैं।
Is there any sugar, is there any sugar. यहाँ पे आप क्वेश्चन पूछ रहे हैं, आंसर कुछ भी हो सकता है पर क्वेश्चन हो रहा है। अब ये इसमें कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि रिक्वेस्ट जो होती है ना, यहाँ पर रिक्वेस्ट एंड ऑफरिंग, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा है, क्वेश्चन की फॉर्म में है, बट आपको याद रखना है कि यहाँ पे आपको पता है कि आपका आंसर येस में होगा, पॉजिटिव है इसलिए सम यूज हो रहा है। और सेकंड यहाँ पर रिक्वेस्ट कर रहे हैं आप किसी से, तो रिक्वेस्ट और ऑफरिंग जहाँ पे सम यूज होगा, यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है किससे, जहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहे हैं। ओके, तो इससे बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ डायरेक्ट क्वेश्चन है, कोई रिक्वेस्ट भी नहीं है और आप किसी से कुछ ऑफर भी नहीं कर रहे हैं जहाँ पे आपको येस नो में आंसर मिलने वाला है। ओके, चलिए अब इससे रिलेटेड आपको यहाँ पे कुछ फिलअप्स दिए गए हैं, इन्हें हम करेंगे और ये आंसर्स के साथ मैं आपको स्लाइड पर शो कर रही हूँ तो वहाँ पर देखेंगे। ओके, इसके अलावा आपको कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर दिया गया है, C A B message, keep maintaining physical distance of 6 feet और 2 यार्ड। तो चलिए सबसे पहला यहाँ पर हम सेंटेंस देखते हैं। पहला सेंटेंस है सम और एनी आपको चूज करना है दोनों में से कोई और करेक्ट आंसर बताना है। फर्स्ट है आपका now we are really going to get dash water, Lencho said to wife. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नॉर्मल पॉजिटिव सेंटेंस है, now we are really going to get some water. Okay, so यहाँ पर सम यूज होगा क्योंकि ये पॉजिटिव सेंटेंस है, नेगेटिव भी नहीं है और क्वेश्चन भी नहीं है इसमें। सेकेंड है आपका since then Annie has been allowed to talk and has not been assigned any extra homework. ध्यान देंगे कि यहाँ पर हैज़ नॉट लिखा है, हैज़ नॉट मतलब नेगेटिव हो गया, ये नेगेटिव जहाँ होगा वहाँ पे एनी यूज होगा। देन इसके बाद नेक्स्ट है थर्ड है आपका, ठीक है, और इसमें आपको बोला गया है कि they had waited and waited for Vandana, uh, Wanda to have some fun with her. So अगर आप यहाँ देखें तो ये भी क्या है, पॉजिटिव सेंटेंस है। They had waited and waited for Wanda to have some fun with her, positive sentence, so यहाँ पे सम आ जाएगा। देन इसके बाद अगर हम नेक्स्ट सेंटेंस देखें तो क्या है, Maddie would never have paid any attention to Wanda if Peggy had not invited the dresses game. तो यहाँ पर भी अगर आप देखें तो क्या होगा, एनी होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे नेवर यूज हुआ है, नेवर मतलब नहीं। उसके बाद है हैड नॉट, ये भी, लेकिन यहाँ पे याद रखेंगे कि नॉट पहले यूज होना चाहिए, तो नेवर यहाँ पर पहले यूज हो रहा है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर एनी आ जाएगा। ओके, नेगेटिव हो गया ये। इसके बाद फिफ्थ है Wanda did not have any friends, तो यहाँ पर भी नेगेटिव है तो एनी आ जाएगा, सिंपल सेंटेंस है ना। देन इसके बाद सिक्स्थ है Wanda has been absent from school for some days. Some days यहाँ पर भी आप देखें तो सम आएगा, क्यों? क्योंकि ये नेगेटिव भी नहीं है और इसमें क्वेश्चन भी नहीं पूछा गया है।
ओके, सिंपल सेंटेंस है, पॉजिटिव सेंटेंस है। देन इसके बाद आप देख सकते हैं कि सेवन्थ सेंटेंस है there are some birds on the tree. यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि काउंटेबल है, पॉजिटिव सेंटेंस है, ये भी काउंटेबल था, पॉजिटिव सेंटेंस था, सम आ गया इसमें। ओके, क्योंकि बर्ड्स को तो आप काउंट कर सकते हैं, डेज को आप काउंट कर सकते हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे कि ये क्या है, पॉजिटिव भी है और काउंटेबल भी है। ओके, दोनों चीज़ें हैं। देन एट्थ सेंटेंस है आपका, Vanda will not come to school, come to your school any more. So will not negative हो गया ना, नेगेटिव हो गया, इसका मतलब एनी आएगा। ओके, देन इसके बाद ninth sentence, some say the world will end in fire, some say in ice. कुछ कहते हैं कि जो धरती है वो फायर से ख़त्म होगी, कुछ कहते हैं आइस से। ये पोयम है आपकी, ठीक है, उससे लिए गए हैं ये सभी फिलअप्स और आपको दिए गए हैं। तो यहाँ पे सम यूज़ होगा, ठीक है, कुछ लोग कहते हैं, सम सेज, तो ये आप कुछ का मतलब क्या होगा, काउंटेबल भी हो गया और उसके साथ ये पॉजिटिव सेंटेंस भी है, सो सम यूज होगा दोनों जगह। लास्ट आपका जो टेंथ है, if you have any doubt let your teacher know without any hesitation. So if you have, अगर आपको कोई डाउट है, क्वेश्चन की फॉर्म में ये, if you have any doubt, अगर आपको कोई डाउट है तो एनी यूज होगा, ठीक है, डाउट हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, क्वेश्चन है। Let your teacher know without any hesitation. So अपने टीचर को यहाँ पर बताओ बिना किसी हेजिटेशन के, तो यहाँ पर भी एनी यूज होगा क्योंकि ये क्वेश्चन की फॉर्म में है, फुल स्टॉप है, ठीक है। बट ये क्या है, ये अगर आप ध्यान से देखें तो ये क्वेश्चन की फॉर्म में कि आपको डाउट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, तो यहाँ क्या यूज होगा, एनी यूज होगा, ठीक है। If you have any doubt let your teacher know without any hesitation. Now your worksheet is completed. Channel को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी।